सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूटूब चैनल को और दबाइए बैल आइकन ताकि आप पास के हमारी आने वाली वीडियो बढ़े ही असानी से हेलो नमस्कार दोस्तो मेरा नाम रोतास निमी है और आप सभी का स्वागत है हमारे यूटूब चैनल निमीजी नेट पर दोस्तो आज हम पेपर फर्स्ट लोजिकल रिजिनिंग में एक नया टोपिक करने वाले हैं जो अभी विसेंटली एड हुआ है भारती दर्शन सास्तर में से पर्मान अब देखें पर्मान में से कई तरह के कोशन आए हैं और इनमें जो टोपिक है वो जैसे पर्तेक्स हो गया अनमान हो गया उपमान हो गया सब्द अर्थप्ति अनुपलवधिया अभाव है ये टोपिक करना हमारे लिए बहुत ज्यादा जरूरी है दोस्तो क्योंकि इसमें से जून 2019 का जो एक्जाम था उसमें कई कोशन आए हैं और आगे जो हमारा दिसम्बर का एक्जाम होने वाल इस ग्रूप में हम आपको दोस्तो सिस्टमैटिक ढंग से स्टड़ी करवाएंगे इस ग्रूप में आपको हर रोस दो वीडियो मिलेगी सुभह की जो वीडियो होगी वो थेयोरिकल होगी और स्याम की जो वीडियो होगी उसमें हम आपको most important question के बारे में बताएंगे और उ जोइन कीजिए और अपनी study अच्छे से कीजिए लिंक वीडियो description box में दिया हुआ है दोस्तों सबसे पहले हम भारतिय दर्शन सास्तर में परमान की बात करते हैं परमान होता क्या है उसके बाद में परमान से related जो भी हमारे topic हो सभी करेंगे देखिए परमान क्या होता है प किसी भी चीज़ का proof होना जिससे हमें सही से पता चल सके ये बात इस तरह थी और ये चीज़ इस तरह से है तो परमान का मतलब मोटा मोटा देखा जाय तो ये होता है और परमान के अंदर परमान को सिद्ध करने के लिए उसको सही तरीके से define करने के लिए कई चीजों का हम उसके अंदर सब टोपिक आ जाते हैं जैसे प्रतेक्स हो गया, अनमान हो गया, उपमान हो गया, सब्द हो गया, अर्थप्ति हो गया, अनुपलब्धिया, अभाव हो गया तो इन सभी के बारे में भी हम पढ़ेंगे यहां पर हमने हिंदी में दिया हुआ है, यह आप बिलकुल असानी से पढ़ सकते हैं, अगर आप नोट्स बनाना चाहे तो बना सकते हैं और अब देखते दोस्तों सबसे पहला जो टोपिक आता है, हमारा वह आता पर्टेक्स, अब देखिए पर्टेक्स, देखिए आपने कई बार देखा होगा, सुना होगा कि पर्टेक्स को परमान की जरूरत नहीं होती इस तरह से हमने आपन बोल चाल की भासा में सुना है पर्तेक्स होता है दोस्तों एकदम हमारी आँखों के सामने बिल्कुल कलियर कट कोई बात हो वो हमें दिखाई देज है उसके अंदर किसी भी तरह की छोपी भी बात ना हो अब देखे इसके अंदर क्या होता है मुखे रूप से क्या होता है इसके अंदर हम अपनी आत्मा मन और इंदरी यानि कि जो सेंस होती है हमारी स्रीर के अंदर उनके दोरा किसी चीज़ को जानना उसे समझना वो क्या होता है पर्तेक्स होता है जैसे कि मान के जलते हैं कि हमारे सामने आग जल रही है ये देखिए जैसे हमारे सामने कहीं पर आग जल रही है इस तरीके से तो ये हमें बिल्कुल साफ साफ तरीके से दिख रहा है वही वो आग जल रही है उसके अंदर किसी भी तरह की कोई बात च्छिपी हुई नहीं हम ए देख ले उसे खून बहता हुआ देख ले तो वो क्या होगा कि वो हमारे सामने पर्तेक्स परमान होगा किसी की जैसे हड़ी तूट गई हो हाथ कट गया उंगली कट गई तो वो एक हम उसे देख लेते तो वो पर्तेक्स हमारे सामने परमान होता है दूसरी तरफ अगर कोई ह आके ये कहए दे भाई उसे तो नहां चोट लगी और उसको उसका जैसे की हड़ी तूट गी तो वह एक पर्टेक्स प्रमान नहीं है दोस्तों वह हमें क्या है कि हम हमें कोई बता रहा है हम उसकी बातों पर केवल और केवल विश्वास कर सकते हैं और वह विश्वास हम उस प पर्मान कहेंगे और यहां पर आप हिंदी में पढ़ सकते हैं पूरी बाते हमने दी हुई है अब देखिए आगे है हमारा दोस्तों आगे है अनुमान अनुमान जैसे की जैसे नाम से ही पता चल रहा है हमें अनुमान लगाना हमें अंदाजा लगाना किसी चीज के बारे में इसे अब देखी इसके अंदर अनुमान के अंदर क्या होता है कि ऐसी कोई चीज जिसका हमें डायरेक्ट रूप से पता नहीं चल रहा हो जिसका परतेक्स रूप से हमें कुछ पता नहीं चल रहा हो तो वहाँ पे हम क्या करेंगे अनुमान लगाएंगे भी हाँ यह हो सकता है यह हो सकता है वहाँ पर हम अपनी जो thinking है वो दोडाएंगे कि क्या क्या हो सकता है संभावना है वहाँ पर देखेंगे अब देखेंगे जैसे यहाँ पर मैंने एक example दिया हुआ है जैसे यहाँ पर आप देख सकते कि यह धुआ है यहाँ पर इतना धुआ है black black तो यहाँ पर ह हमें नहीं पता कि यहां पे आग जल रही है या पटाखों का धुआ है या फिर आर्टिफीशियल कोई धुआ है यहां पे किस तरह का धुआ है यह हम नहीं कह सकते हम अंदाजा लगा सकते कि हां यहां पे आग लगी हुई होगी हम अंदाजा लगा सकते अनुमान यहां पे ल लगी हो और या फिर यहां पर पटाके जलाए गए हो तो कुछ भी यहां पर हो सकता है हम केवल और केवल अनुमान लगा सकते हैं ठीक है और उसके बाद है दोस्तों उसके बाद मैं बताओं आपको उसके बाद है उपमान उपमान का मतलब होता है दोस्तों एक चीज़ का दूसरी वस्तु से compare करते हैं और फिर अर्थ निकालने की कोशिस करते हैं तो उसे हम उपमान कहते हैं जैसे कि एक example दो हम जैसे नील गाएं हैं अब जैसे मान के चलिए मैं आपको बताऊ या कोई और किसी को बताए कि मैंने आज एक नील गाएं देखी और वो तो बहुत होती है और गाएं जैसा सरीर होता है उसका यानि कि वो उसके साथ comparison करके वो नील गाएं के बारे में बता रहा कि नील गाएं कैसी होती है दोनों का comparison कर रहा है और similarities उनके अंदर जो समानता है वो बता कि उसे समझाने की कोशिस कर रहा है तो जहां पे comparison करके कोई बात कहते हैं और दोस्तों यहां पे English Hindi में आप देख लेना क्यूंकि कई वार हम Hindi में confused हो जाते हैं और आगे देखते हैं दोस्तों आगे हैं हमारे पास सबस्ति अब देखिए सबस्ति परमान के अंदर क्या होता है दोस्तों और इसे verbal testonomy भी कहते हैं अब देखिए सब्द पर्मान के अंदर क्या होता है कि इसके अंदर हम किसी के कहे गए सब्दों पे ही विश्वास करते हैं हमें परतेक्स रूप से नहीं पता होता हम अनुमान भी नहीं लगा सकते वहाँ पे और पर्तेक्स रूप से भी हमें नहीं पता होता और उसे हम टेस्ट भी नहीं कर सकते हम केवल और केवल जो व्यक्ति जो बात कह रहा है उसी पर हमें विश्वास करना होता है अब देखी इसके इंदर क्या होता एक एक एक्जामपल दे के मैं आपको समझाता हूँ आप हिंद 24,400 किलोमेटर इन दोनों के बीच की दूरी है तो ये क्या है दोस्तों ये हमें विश्वास करना होगा वेग्यानिक की बातों पे हम खुद वो तो नहीं है ना कि हम इसकी डिस्टेंस हमापने चले कि कितनी है कम है ज्यादा है क्या है और ना ही हम पर्तेक्स रूप से देख सक और ना ही इसके अंदर उपमान यानि कि कमपेरिजन कर शकते इसके अंदर क्या है कि जो विज्वास कर शकते हैं तो ये होता है हमारे पास सब्द पर्मानी यानि कि जो व्यक्ति कुछ बात कर रहा है तो उस पे विश्वास कर लेना जैसे कि हमने देखा होगा कि अपने बातों पर विश्वास कर लेते हैं हमें डायरेक्टर रूप से नहीं पता होता कि सचाई क्या है जूट क्या है कैसे हम केवल और केवल उनकी बातों पर विश्वास कर लेते हैं तो उसे कहते हैं सब्द परमान कहते हैं और नमबर फाइव पर आता है दोस्तो अर्थापती अर्थ के दवारा जो प्रापती होती है हमें ग्यान की उसे हम अर्थअपती कहते हैं अब देखिए इसके अंदर क्या होता है जैसे हम मान के चलते हैं कि एक व्यक्ति है देववत देववत हमने नाम मान लिया इसका देववत दिन में भोजन नहीं करता लेकिन फिर भी वह मो मोटा है अब देखे इसके अंदर क्या होगा इस वाक्य में ने खाना तथा फिर मोटा होना इन दोनों कथनों में समने की उत्पति नहीं होती यानि कि ने अब देखे हम यह कहे दे कि कोई व्यक्ति है वह कुछ भी नहीं खाता और फिर भी मोटा है तो दोनों की दोनों जो ब यहां से यह अर्थ निकल रहा कि जो देव वता वो नाइट को भोजन करता होगा रात को बहुत कुछ खाता होगा यहां से हम अपनी तरह से एक अंसर निकाल लेते हैं उससे हमें पता चल रहा कि अगर यह इनसान दिन में भोजन नहीं करता तो उसका मतलब सिद्धी सी बात यह कि यह रात को खाना खाता होगा इसलिए यह मोटा है तो इस तरीके से यानि की अर्थ जो निकालते हैं उसे हम कहते हैं अर्थापति कहते हैं ठीक है और आगे देखते हैं दोस्तों आगे हैं हमारा लास्ट अनुपलब्धिया अभाओ अब देखे इसका मतलब क्या होता है जैसे नाम सही हमें पता चल रहा अनुपलब्धी या अभाओ यानि कि किसी चीज की अभाओ होने से किसी चीज की कमी होने से हमें कुछ ग्यान प्राप्त हो उसे हम कहते हैं अनुपलब्धी या अभाओ कहते हैं अब देखे इसक पास क्या है पैसे नहीं हैं हमें ये पता चलता है उनके अभाव के बारे में पता चलता है कि उनके पास पैसो का अभाव है इतनी बात हमें पता चल गी तो इससे क्या है कि इससे हम कई और चीजे निकाल सकते हैं कई और आर्थ निकाल सकते हैं जैसे कि अगर इनके पास पैसे नहीं हैं तो इसलिए स्ट्रेस में रहते हैं इसलिए हमें अच्छे से नहीं पढ़ा पाते और इसलिए इनका ज्यादातर लोगों के साथ जगडा होता है तो एक चीज का अभाव का हमें पता चला और उस अभाव से हम कोई अर्थ निकाले या कुछ और समझे तो उसे हम क्या कहेंगे अभाव या फिर अनुपलब्धी परमान कहेंगे तो दोस्तो ये थे आज के हमारे मुखे रूप से छेत रहे के परमान इन में से कोशन आए हैं और इवनिंग की जो वीडियो होगी उसके अंदर मैं कोशिस करूँगा कि इन में से जो भी कोशन आए है वो आपको करवाओं उन में हम देखेंगे कि किस तरह से कोशन आते हैं और आगे किस तरह से आने की संभावना है तो दोस्तो अगर आपको हमारी वीडियो अच्छे लगी तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, सेर कीजिए, कमेंट कीजिए और दोस्तो अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए और घंटी का वटन जरूर दवाईए ताकि आप हमारी आने वाले वीडियोज को सानी से देख सकें थेंक्यो दोस्तो